कैसे हो आप सब कल के मेरे एपिसोड मिडल क्लास में आपनी जितना अच्छा रिस्पॉंस दिया सबसे पहले उसके लिए थैंक यू सो मच इसी तरहें अपनी स्पोर्ट अपना प्यार देते रहिए मेरे चैनल को आज हम बात करेंगे चाई पर एक कब चाई हो जाए बस इतना कहने भर की देर होती है चाहे आप कितना भी बीजी हो काम का प्रेशर हो सब उड़न चू हो जाता है बस चाई का एक घूट गले के नीचे उतरा तो चैन की सांस मिल जाती है ये चाई की आदद है ना अपने भारत में सालों पुरानी है मेरा अनुभव कहता है जिसका चाई से लगाव रहता है जरूर उसके दिल में कोई घाव रहता है फिर चाहे हजारों गिले शिकवे हो एक कब चाई और सब रफा दफा चाई की प्याली के बिना सुभा की अख़वार की खबरे हो चाई आप मोबाइल से खबरें पड़ें तो बिना चाई के कुछ मज़ा ही नहीं आता अब तो राजनेती में भी चाई पर ही चर्चा होती है किन्तो क्या कभी आपने सोचा है ये चाई आखिर आई कहां से आज जानते हैं इन चाई की चुस्कियों के पीछे की कहानी अगर सुभे की शिरुवात एक कप गरम चाई से हो जाए तो बस बात ही क्या है गर्मा गरम खबरें और गर्मा गरम चाई जिस चीज की सबसे ज्यादा जरूरत होती है वो है एक प्याली चाई अपने भारत के अंदर ढाबे से लेके फाइव स्टार होटल तक चाई ने अपना जो है ना एक ऐसी जगे बना ली है जिसकी जगे कोई और ले ही नहीं सकता आप जानते हो इस चाई की शिरुवात कैसे हुई इंडिया में ये चाई कैसे पहुँचे इसके पीछे एक बहुती परचलित कहानी है एक राजा था वो अक्सर सुभे के वक्त अपने बगीचे में बैठ कर गरम पानी पिया करता था और अपने मंत्रियों के साथ अपने पूरे दिन के काम की सलह मशुरा किया करता था एक दिन वो गरम पानी लेकर बैठा था के थोड़ा हवा का जोंका क्या आया पेड से कुछ पतियां गिरी और उस गरम पानी में गिर गई जैसे ही पेड की पतियां उस पानी में गिरी उन्होंने अपना रंग बदला और उस पानी में से एक महक उठी राजा को ताजब हुआ कि ये क्या है जैसे ही उन्होंने उसका स्वाद चखा तो उन्हें वो स्वाद बहुत पसंद आ गया और इस तरह से चाई का अविश्कार हुआ हम भारतिये तो सुबह चाई के बगर सोच ही नहीं सकते क्योंकि चाई ने हम भारतियों की जिंदकी में अपनी एक एहन जगे बना ली है उन्हें सदी के अंत में जब ब्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी इंडिया में आई तो उस वकत उन्होंने असम में पहला चाई का बागान शुरू किया था इस्ट इंडिया कंपनी तो वैसे बहुत पहले आ गई थी लेकिन यह जो चाई का कॉंसेप्ट है यह उन्होंने 19 सदी के अंत में असम में पहला बागान बना के शुरू किया था और आज भारत पूरे वर्ड में चाई का सबसे बड़ा उत्पादक देश है आसम के बाद दारजलिंग की चाई, जोर्स की चाई, तराई और कांगड़ा की चाई भी बहुत फेमस है वर्ड में चाई की भी तीन कॉलिटीज हैं जो में मतलब तीन टेस्ट फेमस है ना वो इंडिया टी, चाईना टी और हाइबरिड टी इनी तीन से कई तरहें की चाई बनाई जाती है अब ये चाई एक अपने ऐसी जगे बनाई हुए है चाहे सुख का हो, महोल तो चाहे दुख का चाहे के बगैर सब कुछ अधूरा है इवन चाहे वेलकम ड्रिंक बन चुकी है कोई भी गेस्ट आएगा, टी से रमनी तो हो नहीं है अब चाहे है ना आज का इनसान अगर उसकी तुलना खुद से कर ले तो उसका किरदार भी चाहे जैसा ही है किसी को हद से ज्यादा पसंद है किसी को नाम से ही नफरत है तभी तो कहते हैं, ये चाहे चाहे नहीं है ये चाहे बड़ी लाजवाब चीज़ है कहते हैं, आज के इस वक्त में किसी से वफा की उमीद मत करो बस चाहे लीजिए और सब कुछ रफा दफा कीजिए आप कभी रिष्टों में कभी कोई उधेर बुन शुरू हो जाए तो कहते हैं, वो खामिया, वो गलत फैमिया सब को बुलाने के लिए चलो आज किसी बहाने से चाहे पर बुलाते हैं ये चाहे बहुत भारी भरकम उठा पटक का एक बहुत ही आसान जरिया है कुछ भी सुलजाना हो चाहे पर नियोता दीजिए आपका सब कुछ काम ठीक और बढ़िया हो जाएगा तभी तो कहते हैं जिन्दकी तू भी भागते भागते ठक गई होगी चल आख अभी बैठ साथ में मिलके चाई पीते हैं चाई के दिवाने भी बहुत तरह के होते हैं और इसके लिए आपको टाइम देखने की जरूरत नहीं होते हंड लग रही है तो चाई बना लो गर्मी लग रही है तो चाई बना लो बारिश हो रही है चाई बना लो ठक गई हो अरे भाई चाई बना लो मैं भी वैसे इस सवकत चाई लेकर ही बैठी हूँ आपसे बात करने के लिए अगर आप भी फ्री बैठी हो तो बना लो चाई कुछ नहीं है तो चाय बना लो मेरा ये पोड़का सुनकर अच्छा लग रहा हो तो चाय बना लो अगर कुछ अच्छा नहीं भी लग रहा तो चाय बना लो बोर हो रहे हो तो चाय बना लो सुबह हो या शाम हो चाय बना लो इस चाय के उपर हम जितनी भी बात करें उतना ही कम है क्योंकि ये जो चाई है न एक आपका अगर कोई संडे है और काफी लेजी संडे जा रहा है आपका दो फेहर होने को आई है तो बढ़िया सा एक कप चाए और बस दिन बन जाए आप जानते हैं चाए के पोधे की आयू कितनी होगी चाए के पोधे की आयू सो वर्ष तक की होती है और अगर इसको ना काटा जाए तो ये नीम के पेड की तरें विशाल हो जाता है और इसकी जड़े इतनी मजबूत हो जाती है के इस पोधे को खाड़ना इतना असान नहीं रह जाता अब तक मैंने आपको चाए पर जितनी भी बात की आप कहेंगे ये चाए क्या है लेकिन अब लास्ट में मैं आपको इसके थोड़े से फाइदे गिनवा देती हूँ चाए हेल्थ के लिए बहुत अच्छा ड्रिंक होता है आप जानते हैं इसमें पोटेशियम जैसे खनीज पदार्थ बहुत पाये जाते हैं इवन इसमें एक थाइमिन नमक अमीनो एसिड भी पाया जाता है जो आपकी बॉड़ी के लिए बेहद बेनिफीशियल होता है ये एक एंटी ऑक्सिडेंट हेल्दी ड्रिंक भी है इसे आपका जो पाच्चन तंत्र है उसके लिए अगर आप इसे घरेलू ओश्टी की तरह एक मिसाला चाई यूज़ करेंगे तो इसके बेनिफिट्स आपको खुद बखुद पता चल जाएंगे ये थी हमारी एक छोटी सी चाई पर चर्चा आपको कैसी लगी? कमेंट करके जरूर बताईएगा लाइक और शेर कर दीजिएगा और सबस्क्राइब करना बिलकुल मत बुलिएगा मिलूंगी आपके साथ फिर एक नई इंटरस्टिंग स्टोरी इंटरस्टिंग डिसकेशन के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई धुड़ बबाईएगा आदरस्टिंग ग्या है आदरस्टिंग म्वारे है